ठीक है भाई सबके तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा तीन ऐसी ट्रेनिंग टिप जिनका आप इस्तेमाल करके एक कमर्शियल Gym सेटिंग में भी अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में इंप्लीमेंट कर सकते हैं और खुद को ज़्यादा एथलेटिक बना सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। तो पहली ट्रेनिंग टिप है अपने वार्म अप में रिदमिक रनिंग ड्रिल्स ऐड करें। तो यूजुअली वार्म अप का मेन गोल होता है कि अपने ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करना, अपना बॉडी वेट टेम्परेचर इंक्रीज़ करना, जॉइंट मोबिलिटी इंप्रूव करना ताकि आपकी इंजरी ना हो, अच्छी तरीके से फोर्स लगा सकें। तो इसके लिए यूजुअली लोग करते हैं क्या कि थोड़ा बहुत पहले पाँच दस मिनट ट्रेडमिल पे वॉक करते हैं या हल्की सी जॉगिंग करते हैं, जो कि सही है। पर इस चीज़ को और आप इम्प्रूव कर सकते हैं रिदमिक ड्रिल्स ऐड करके, जिसमें जो आप ये गोल तो हिट करेंगे ही कि जैसे अपना ब्लड फ्लो इंक्रीज़ करने का, साथ में अपना बॉडी वेट टेम्परेचर इंक्रीज़ करने का, साथ में आप इसमें कोऑर्डिनेशन को भी इम्प्रूव करेंगे। क्योंकि एक Gym में अगर आपने कभी भी Gym गाय को या किसी बॉडी बिल्डर को आप रनिंग के लिए बोलेंगे तो काफ़ी अनकोऑर्डिनेटेड वे में मूव करेगा कि पता नहीं कैसे, थोड़ा अजीब सा लगेगा। वो इसी वजह से क्योंकि Gym में जिस तरीके से भी आप हमेशा ट्रेन करते हैं, एक काफ़ी स्टेबल इन्वायरमेंट में आप हमेशा ट्रेन करते हैं कि बैठ के फोर्स लगा रहे हैं, मशीन पे भी कि बैठ के फोर्स लगा रहे हैं मसल को, उस मसल को ट्रेन करने के लिए, जो उस गोल के हिसाब से सही भी है। पर अगर आपको अपना Athleticism इंप्रूव करना है तो आपको कोऑर्डिनेशन पे भी ध्यान देना पड़ेगा ज़्यादा, जो कि एक traditional way of gym training में आप नहीं ट्रेन कर पाते हैं। तो इस वजह से अपने वार्म अप में रिदमिक ड्रिल्स ऐड करें तो आप आसानी से और चीज़ें देख भी सकते हैं इसके बारे में कि और यूट्यूब वीडियोस में रनिंग ड्रिल सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन आ, आ जाएँगे। पर बाकी कुछ मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो मैं खुद परफॉर्म करता हूँ। तो सबसे पहले तो बेसिकली वार्म अप में हल्के मुल्क का जॉइंट मोबिलिटी इंप्रूव कर लो, यानी इस तरीके से मोबिलिटी के लिए थोड़ा वर्क कर लो, फिर हल्की रनिंग स्टार्ट कर दो, बैक एंड फोर्थ इस तरीके से, back running, side to side, carry okay या जिगजैग जिसे कह सकते हैं। इस तरीके की मूवमेंट आपको वार्म अप तो करेंगी जो आप नॉर्मल रनिंग से आप अचीव कर रहे थे गोल, पर साथ में आप अपना कोऑर्डिनेशन भी बिल्डअप कर रहे हैं इन एक्सरसाइज से। तो उसके काफ़ी सारे ऑप्शन हो सकते हैं रिदमिक ड्रिल्स के, लिमिटलेस मैं कहूँगा। बेसिकली गोल है कि आप एक रिदम में आपकी बॉडी मूव कर रही है एक कोऑर्डिनेटेड वे में। आप प्लायोमेट्रिक्स भी ऐड कर सकते हो, जंप्स जैसे ये, इसमें भी सिंगल लेग पे कर सकते हो आप, ये भी काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन है। शुरुआत में ध्यान रखो कि ज़्यादा फोर्स नहीं लगानी है, बड़े आराम से करना आपको।
तो ये चीज़ आपके कोऑर्डिनेशन इंप्रूव करने में मदद करेगी शुरुआत में। आप थोड़ा आराम से करना शुरुआत में, और एक गोल होना चाहिए कि आप एक रिदम में मूव कर रहे हैं, एक फ्लो में मूव कर रहे हैं। अगर आप शुरुआत में ट्राई करेंगे, आपने कभी परफॉर्म नहीं करा है, तो आप सही से नहीं कर पाएंगे, कि थोड़ा ऐसे अजीब सा लगेगा। पर टाइम के साथ ये चीज़ आपका कोऑर्डिनेशन इंप्रूव करने में मदद करेगी, जो कि काफ़ी नेग्लेक्टेड रहता है एक यूजुअल Gym ट्रेनिंग में। तो आप इस तरीके की रिदमिक ड्रिल्स आसानी से अपने वार्म अप में ऐड कर सकते हैं, जो कि आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लेंगे। वही पाँच दस मिनट में जबकि आप ट्रेडमिल पे वॉक कर रहे थे ये करेंगे, आपका कोऑर्डिनेशन भी आप साथ में इंप्रूव करेंगे और जो उसके साथ बेनिफिट मिल रहे थे वो तो आपको मिल ही रहे हैं। आज की दूसरी ट्रेनिंग टिप है मूव वेट फास्ट या move your own body weight fast, और या दोनों चीज़ें। तो इसका मतलब ये है कि जब भी आप एक ट्रेडिशनल वे ऑफ लिफ्टिंग यानी Gym में ट्रेन करते हैं, अब हमेशा एक काफ़ी स्लो और कंट्रोल मोशन में हमेशा वेट को उठाते हैं। तो अगर आप हमेशा स्लो मूव करेंगे तो आप उसी तरीके से हमेशा मूव कर पाएंगे। और एक एथलेटिक होने का काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, उसमें एक क्वालिटी होती है एथलेटिक होने की कि आप फास्ट मूव कर सकते हैं। तो उसके लिए ज़्यादा ऐसी मूवमेंट डालें जिसमें आप वेट को फास्ट मूव कर रहे हैं या अपने खुद के बॉडी वेट को फास्ट मूव कर रहे हैं। कि जो भी आप एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहे हैं उसमें आप सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ पे ध्यान दें कि आप वेट को फास्ट मूव कर रहे हैं, स्किल पार्ट ज़्यादा ना हो यानी उस एक्सरसाइज में। और साथ में हमेशा जब भी आप स्पीड या पावर के लिए ट्रेन कर रहे हैं, हमेशा उसे अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में सबसे पहले ट्रेन करें, और जब आप फ्रेश हों बिल्कुल तभी उन चीज़ों को ट्रेन करें। यानी अगर आप Gym में ट्रेन करना चाह रहे हैं इन चीज़, इन क्वालिटीज़ को, तो हमेशा अपने मेन लिफ्ट, कंपाउंड लिफ्ट से भी पहले इन्हें करें। आपने अपना वार्म अप डन कर लिया, फिर सबसे पहले उन्हें परफॉर्म करें, फिर अपने कंपाउंड लिफ्ट्स को परफॉर्म करें। और इस तरीके से आप पावर ट्रेनिंग या स्पीड के लिए ट्रेनिंग ऐड कर सकते हैं। और उसमें एक्सरसाइज ऐसी रखें जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ फोर्स लगाने पे वर्क कर रहे हैं। तो इसमें काफ़ी आसान वेरिएशन आ सकते हैं। अगर आप लेग डे के दिन आपको पावर के लिए ट्रेन करना है तो जंप बॉक्स, बॉक्स जंप्स आ सकते हैं, प्लायोमेट्रिक्स के वेरिएशन भी आ सकते हैं, और साथ में बेसिकली कि सीटेड जंप्स भी आ सकते हैं। आप बैठे हैं और आपने जंप किया जितना हो सके उतना। इसमें आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको रेपिटेशंस कम रखनी है, एफर्ट हाई रखना है और सेट्स ज़्यादा। यानी जब भी आप पावर या स्पीड के लिए ट्रेन करते हैं तो आपको इसी अप्रोच से लेना चल, चलना पड़ता है कि आप चार से ज़्यादा सेट्स रह रहे हैं, आपके चार से छः सेट्स, रेपिटेशन आपकी चार से कम रह रही हैं, और आपको इस चीज़ पे ध्यान रखना है जितना हो सके उतना मैक्सिमम एफर्ट लगाना है। इसमें वेरिएशन आ सकते हैं पावर क्लींस, आप अपने बैक डे के दिन पावर क्लींस कर सकते हैं शुरुआत में, जैसे मैं परफॉर्म करता हूँ। अपने लेग डे के दिन आप बॉक्स जंप्स कर सकते हैं या सीटेड जंप्स कर सकते हैं, जैसे कि ये परफॉर्म करके दिखाया। और अपर बॉडी के दिन आप मेड, मेडिसिन बॉल थ्रोज भी परफॉर्म कर सकते, कर सकते हैं। मेडिसिन बॉल को पकड़ के नीचे थ्रो करना, तो उसमें आप अपनी बॉडी को फास्ट मूव कर रहे हैं, तो वो आपका Athleticism बिल्डअप करने में मदद करेगा।
तो आखिरी ट्रेनिंग टिप रहेगी डोंट स्किप योर कार्डियो जो कि Gym गाइस काफ़ी स्किप करते हैं और सोचते हैं कि अगर वो कार्डियो परफॉर्म करेंगे तो उनके मसल बिल्डिंग में इफेक्ट देगा, जो कि इंटरफेरेंस इफेक्ट बोलते हैं। पर उसके बारे में ज़्यादातर लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप वेट ट्रेनिंग कर रहे हैं साथ में तो अगर आप कार्डियो भी परफॉर्म कर रहे हैं तो इंटरफेरेंस इफेक्ट नहीं होने वाला है साथ में। जब अगर आप कुछ ज़्यादा ही अमाउंट ऑफ कार्डियो कर रहे हैं, यानी मैराथन वगैरह के लिए ट्रेन कर रहे हैं, तब आपको चिंता करने की ज़रूरत है। तो इसके बारे में चिंता मत करें कि आपके मसल लॉस हो जाएगा या ऐसे वैसे। तो कार्डियो अपना परफॉर्म करिए, बल्कि आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए, यानी एक अच्छे स्टेमिना के लिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है आपके Athleticism को इम्प्रूव करने के लिए। तो इसलिए आपको अपना एरोबिक बेस को इम्प्रूव करने के लिए वर्क करना चाहिए, या हम कह सकते हैं जोन टू वर्क आपको ज़्यादा करना चाहिए। एक एरोबिक बेस बिल्डअप करने में जो ज़्यादातर लोग गलतियाँ करते हैं वो है कि जब भी वो ट्रेनिंग करेंगे तो ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे अपने कार्डियो में, पर उसे कम समय के लिए परफॉर्म करेंगे कि 10 मिनट में जितना हो सके उतना तेज़ भागने की कोशिश करेंगे। पर आपको जितने ज़्यादा हो सके इसके बेनिफिट्स तब मिलेंगे जब आप जितना हो सके उतना ज़्यादा टाइम बिता रहे हैं कार्डियो परफॉर्म करते टाइम। तो इसलिए अगर आप ज़्यादा टाइम नहीं बिता सकते हैं या आपके टाइम कंस्ट्रेंट्स हैं कुछ कि आप रोज़ 30-40 मिनट नहीं दे सकते अपने कार्डियो पे, तो कम से कम एक दिन आप अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में ऐसा रखें, रेस्ट डे वाले दिन या किसी और दिन, कि जिस दिन आप 40 मिनट से ज़्यादा लगातार कार्डियो परफॉर्म कर रहे हैं। बस उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि आप एक ऐसे पेस के साथ भाग रहे हैं जिसे आप 40 मिनट तक कंटिन्यू कर परफॉर्म कर सकें। तो आपके सबसे ज़्यादा हेल्प करेगा आपका एरोबिक बेस बिल्डअप करने में और आपका स्टेमिना इंप्रूव करने में। ज़रूरी नहीं है कि आपको लगातार तेज़ ही भागना 40 मिनट तक, एक प्रोलॉन्ग्ड पीरियड के लिए, यानी एक लंबे समय के लिए आपका हार्ट रेट एलिवेट रहेगा, तो वो आपके सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा आपके एरोबिक बेस को इम्प्रूव करने में, आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को इम्प्रूव करने में। तो इसलिए एक सेशन ऐसा ज़रूर रखें जिस दिन आप 40 मिनट से ज़्यादा भाग रहे हैं। पेस जैसे कि बताया, आप काफ़ी हल्की जॉगिंग भी कर सकते हैं, बल्कि इंक्लाइन पे वॉक भी कर सकते हैं। मेन गोल होना चाहिए कि आपका हार्ट रेट एलिवेटेड है। तो इस तरीके से आप अपने कार्डियो को परफॉर्म कीजिए। साथ ही में एक सेशन तो ज़रूर रखिए, अगर नहीं कर सकते तो छोटे सेशंस रखिए कि पाँच दस पंद्रह मिनट इतने, और एक दिन आप सो एक दिन आप एक लंबा सेशन रखिए, तो वो आपके सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो ये थी तीन ट्रेनिंग टिप्स जिनका आप इस्तेमाल करके खुद को और ज़्यादा एथलेटिक बना सकते हैं। अगर शॉर्ट फॉर्म में बताऊं तो बेसिकली पहली बार पहली टिप पे हमने वर्क किया कोऑर्डिनेशन पे, दूसरी टिप पे हमने वर्क करा आपकी पावर इंप्रूव करने पे, और तीसरी टिप पे हमने वर्क किया आपके स्टेमिना को इम्प्रूव करने पे, जो कि काफ़ी ज़रूरी फैक्टर्स होते हैं अगर आपको एथलेटिक बनना है तो। कोऑर्डिनेशन, स्पीड और स्टेमिना। और इन्हें इस तरीके से मैंने कोशिश की है कि जिसे आप आसानी से एक Gym में भी ऐड कर सकें। अगर आप इन्हें अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में इंप्लीमेंट करेंगे तो ज़रूरी आपको हेल्पफुल होंगे ये खुद को और ज़्यादा एथलेटिक बनाने के लिए कह सकते हैं। और आज की वीडियो के लिए बस इतना ही।
शुरुआत में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं थोड़ा कंसिस्टेंट रहूँ यूट्यूब की पोस्टिंग को लेके, यूट्यूब पे लगातार कंटेंट डालूँ और टाइम के साथ मैं थोड़ा और इम्प्रूव करता रहूँगा, पर शुरुआत में कंसिस्टेंसी पे फोकस कर रहा हूँ। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो कमेंट में ज़रूर बताना और अगले टॉपिक्स किस चीज़ पे चाहिए। और बस आज के वीडियो के लिए इतना ही।